हेलो मेरे प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं CTET exam July 2020 के लिए, mp tet varg 3 exam के लिए पर्यावरण अध्ययन के important top 10 question model paper 9। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर 61 है स्क्रीन पर, आप यहाँ पर देख रहे हैं, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें बच्चों सही आंसर क्या होगा। बिहार के गांव में बहुत से किसान अतिरिक्त धन कमाने के लिए मधुमक्खी पालन करने के लिए शहद एकत्रित करने का कार्य करते हैं। मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय क्या है? जल्दी से कमेंट करें, very very most important question है, 100% वर्ग 3 में किसी ना किसी सेट में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 61 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 होगा। नोट कर लें, नोट कर लें, मधुमक्खी पालन कब शुरू किया जाता है? अक्टूबर से दिसंबर के मध्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका है 62 है स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में बिल्कुल आ सकता है, कमेंट करें। Very very most important question है, सही आंसर क्या होगा? उसे चुनिए जो अन्य से भिन्न है। क्वेश्चन नंबर 62 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 होगा, कोयला, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का question number 63, very very most important question है, 100% ये तो आएगा, बिल्कुल एग्जाम में आएगा, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, हर बार सीटेट में आता है तो mp tet varg 3 में किसी ना किसी सेट में बच्चों जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। नेफिथिस एक पौधा है जो मेढकों, कीड़े मकोड़ों और चूहे जैसे छोटे जीवों को अपने अंदर फांस कर खा जाता है। हमारे देश में यह पौधा कहाँ पाया जाता है? कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 63, 63 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा मेघालय, नोट कर लें, 63 का करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा मेघालय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर 64, एक पश्मीना शाल लगभग कितने स्वेटरों के बराबर होता है? ठीक है, एक साधारण पश्मीना शाल बनाने हेतु कितने घंटों का समय लगता है? Very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, आप लोग कमेंट सही जरूर करें। क्वेश्चन नंबर 64 का करेक्ट आंसर क्या होगा? बच्चों 64 का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, एक पश्मीना शाल लगभग 10 साधारण स्वेटरों के बराबर गर्म होता है, इसे बनाने में लगभग 200 घंटों का समय लग जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का, बहुत अच्छा क्वेश्चन है 65, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। तरुण भारत संघ नामक समूह संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर 65 देखें बच्चों, 65 का करेक्ट आंसर क्या होगा? 65 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, पुरानी झीलें पुनर्निर्मित करने से। ठीक है, तरुण भारत संघ नामक समूह संबंधित है पुरानी झीलें निर्मित पुनर्निर्मित करने से। क्वेश्चन नंबर है 66, very very most important question है, इंपॉर्टेंट है बिल्कुल, एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, बिल्कुल वर्ग तीन में आ सकता है। जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से लेह और लद्दाख के मकानों की विशेषताएं क्या होती हैं? पड़े पेड़ के तनों से लकड़ी की ढालू छतें, निचली मंजिल पर कोई खिड़की नहीं, पत्थर मिट्टी और चूने से बनी मोटी दीवारें, लकड़ी के फर्श। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 66 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, यानी लेह और लद्दाख में मकानों मकानों की विशेषताएं होती हैं, लकड़ी के फर्श होते हैं, पत्थर मिट्टी चूने से बनी मोटी दीवारें होती हैं, निचली मंजिला पर कोई खिड़की नहीं होती है। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 66 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका बी, ए ऑप्शन इसमें गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। Question number 67 very very most important question है, आप लोग कमेंट जरूर करेंगे बच्चों इसका सही आंसर क्या होगा। ठीक है, एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन। ठीक है, 67 देख लेते हैं। एक ही तरह की फसल बार बार उगाने से, बहुत से रसायनों को प्रयोग करने से, बहुत से रसायनों का प्रयोग करने से मृदा यानी मिट्टी कैसी हो जाती है? मृदा उपजाऊ हो जाती है, बंजर हो जाती है, किसी विशेष फसल के लिए उपयोगी बन जाती है, सिंचाई के लिए उपयुक्त बन जाती है। कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। दोस्तों एक ही फसल पर एक, एक आप अपने खेत में बार बार एक ही फसल उगाते हैं या बहुत से रसायनों का प्रयोग करते हैं तो मृदा है ना बंजर हो जाती है, यानी आपकी फसल उपयोगी साबित नहीं होगी। 67 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड होगा, मृदा बंजर बन जाएगी। Question number 68 very very most important question है, आंसर जानते हैं बच्चों तो कमेंट जरूर करें। मधुबनी चित्रों को बनाने के लिए चित्रकारों द्वारा उपयोग किए जाने वाले रंग कौन से थे? कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 68, 68 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका फोर ऑप्शन होगा, पिसे हुए चावल के रंगीन घोल। नोट कर ले, 68 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका फोर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर 69, Very very most important question है, निम्नलिखित में से रोगों का वह समूह चुनिए जो मच्छरों से फैलता है। अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 69, 69 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थर्ड होगा। नोट कर लें, डेंगू, मलेरिया एवं चिकनगुनिया। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर 69 का आपका सी ऑप्शन करेक्ट होगा, डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 70, निम्नलिखित में से पेट्रोलियम के सही अवलक्षण चुनिए। बदबूदार होता है, गाढ़ा होता है, गहरे रंग का होता है, बदबूदार होता है, पतला होता है, पीला द्रव होता है, अच्छी गंध आती है, पतला होता है, नीले रंग का होता है, बिना गंध का गाढ़ा गहरे रंग का तरल लिक्विड पदार्थ होता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सेवनटीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। नोट कर ले, बदबूदार होता है, गाढ़ा होता है, गहरे रंग का तेल है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बच्चों करेक्ट ऑप्शन होगा आपका ए होगा। Very very most important question है क्वेश्चन नंबर 17, आप सभी स्टूडेंट इसका सही आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है, सांपों के संदर्भ में सही कथन को चुनिए। हमारे देश में केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं। नाग कोबरा, कोबरा जहरीले सांपों का एक प्रकार है। जहरीले सांप के चार खोखले दांत होते हैं। जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो जहर इन खोखले दांतों से उसके शरीर में चला जाता है। सांप के कांटे की दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है। Very very most important question है, करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 71 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका फोर ऑप्शन होगा, यानी फोर ऑप्शन करेक्ट होगा। यानी समझ लें हमारे देश में केवल चार तरीके के जहरीले सांप पाए जाते हैं, गलत है ए ऑप्शन। नाग कोबरा जहरीले सांपों का एक प्रकार है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 71 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका फोर ऑप्शन होगा, बिल्कुल। हमारे देश में केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है। नांग कोबरा सबसे जहरीला सांप का एक प्रकार है, वेरी गुड, बिल्कुल ए भी बिल्कुल सही होगा। जहरीले सांप के चार खोखले दांत होते हैं, जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो इन खोखले दांतों से उसके शरीर में विष चला जाता है, बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट होगा। सांप के काटे जाने की दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है, ऑप्शन डी गलत होगा, इसलिए क्वेश्चन नंबर 71 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, थैंक यू.